Hello guys, this is AartiChaudhary। सभी को बिल्कुल very good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. तो कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके मुझे बता देना कि ऑडियो वीडियो सब ऑल ओके है। हाँ जी, एक बार जरा कमेंट करके मुझे बता देना कि ऑडियो वीडियो सब ऑल ओके है। आप सबकी डिमांड पर जैसी वीडियोस आप चाहते थे, जिस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते थे, मैं ऑलमोस्ट उन्हीं टॉपिक्स पर आपकी ये वीडियो बना रही हूँ और आप लोग बहुत अच्छा साथ भी दे रहे हो इन वीडियोस को, लेकिन थोड़ी सी शेयरिंग कम है तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा सा शेयरिंग को बढ़ा देना, ठीक है। एक बार बस ये बता दो कि ऑडियो वीडियो सब ऑल ओके है। ओके है जी, ठीक है, ओके। तो देखो बेटा, आज हमारा आपका छोटा सा टॉपिक क्या है, hormones, ठीक है। मेरे ख्याल से ये एक ऐसा टॉपिक है जो आप सबके दिमाग में हमेशा सो, आप लोग सोचते होंगे कि यार अचानक से हमारे अंदर ये सब चेंजेस कैसे होते हैं। हम बच्चे होते हैं, बच्चे से फिर हम जवान होते हैं, जवान से फिर हम बूढ़े होते हैं, ठीक है, फिर एक दिन हमारी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, इस जीवन का अंत हो जाता है। तो आखिरकार इस जीवन का जो ये हमारा चक्र है, इसमें हमारे अंदर ये जो इतने बदलाव होते हैं, ये होते कैसे हैं? तो ये सारा आपका खेला किसका है? ये सारा खेला खेला हुआ है किसने? Hormones ने। ये सब हमारा hormones कराते हैं, ठीक है। जब हम बच्चे होते हैं, जब हम बड़े होते हैं, जब हम बूढ़े होते हैं, तो इनमें से कुछ आपके इंपॉर्टेंट hormones हैं जिन्हें आज हम डिस्कस करेंगे, जिसमें से सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी एक hormone होता है हमारे शरीर में, क्या आपका जो ब्रेन, ब्रेन से आपका सीक्रेट होता है, क्या? Dopamine hormone. कौन सा? Dopamine hormone. इसको हम खुश रखने वाला hormone भी बोलते हैं, मतलब हमारी खुशियों के पीछे कौन सा hormone जिम्मेदार है? डोपामिन hormone जिम्मेदार है। किसी भी चीज की अगर आपको लत लगती है तो उसके लिए हमारे शरीर में डोपामिन hormone ही रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। यानी आपको किसी भी चीज का लत लगना, आपको आ, किसी भी चीज की आदत लगना, कोई चीज अच्छा लगना, इन सब के लिए डोपामिन hormone आपका रिस्पॉन्सिबल होता है। आप सबके लिए अडल्ट जितने भी हैं उन सबको एक बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है क्या कि मैम जितनी भी हमारी जो आ, आपकी अडल्ट साइड है, ठीक है, आप लोग समझ रहे होंगे, तो उन सब की जो आपकी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है कि मैम हम छोड़ना चाहते हैं बट ये हमारी एक लत बन जाती है, तो उसके पीछे भी आपका डोपामिन hormone रिस्पॉन्सिबल है। अब आप लोगों को लगेगा मैम अगर हमें लत लगाती है ये चीज, that's mean कि हम इसे छोड़े कैसे, तो छोड़ने के लिए भी ये डोपामिन hormone ही आपका रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर आप, आपने एक चीज सुनी होगी पुराने टाइम से कि अगर आप किसी भी काम को 15 या 20 दिन करते हैं तो आपकी वो आदत बन जाती है, क्योंकि ये जो डोपामिन hormone है ये हमको आदत लगाने का काम भी करता है। दूसरा आपका एक hormone क्या होता है, ऑक्सीटोसिन hormone, ठीक है, जहां पर ये मैसेज थोड़ा सा लड़कों के लिए रहेगा। डोपामिन आपका जो ऑक्सीटोसिन hormone होता है, जिसको हम लव hormone के नाम से भी जानते हैं, ये hormone का काम क्या होता है, ये बेसिकली आपका फीमेल के लिए रेस्पॉन्सिबल ज्यादा होता है। लेकिन अगर ये hormone आपका लड़कों में ज्यादा बन जाए तो ऐसे लड़के बाइसेक्सुअल हो जाते हैं। That's mean कि वो अपने फिजिकल रिलेशंस के लिए लड़के और लड़की दोनों में इंटरेस्टेड हो जाते हैं। तो एक्चुअली में इसमें उन लड़कों का कोई दोष नहीं होता, उनके अंदर बन रहे hormones जो होते हैं, जो हार्मोनल चेंजेस होते हैं, वो उन सब के पीछे आपके रेस्पॉन्सिबल होते हैं। ठीक है बच्चा, अब हम लोग बात करते हैं कि मैम आपने कुछ बोला था कि हम लोग बूढ़े कैसे होते हैं, बीमार हम बचपन में आपकी इम्यूनिटी ज्यादा होती है, फिर हम लोग जैसे ही 26, 27, 30 साल की उम्र को पार करते हैं तो हम लोग क्या हो जाते हैं, आपके जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं। ठीक है, पहले आप लोग क्या 22, 23, 24 साल की उम्र तक जुकाम हुआ, बुखार हुआ तो आपको कोई दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ती, ऐसे ही भाप ले लिया, गर्म पानी पी लिया, ठीक हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही 30 की उम्र को पार करते हैं हमें दवाइयां खाने की जरूरत पड़ जाती है। तो क्या इसके पीछे भी हमारे शरीर में कोई आपका hormone रेस्पॉन्सिबल है? तो हाँ, इसके पीछे भी आपके शरीर का hormone आपका रेस्पॉन्सिबल है। कौन सा hormone? हमारी जो आपकी क्या है बेटा, जो चेस्ट होती है, इसमें आपका क्या है, एक आपकी ग्लैंड पाई जाती है, थाइमस ग्लैंड। थाइमस ग्लैंड पाई जाती है, ये एक hormone बनाती है थाइमोसिन, थाइमोसिन hormone बनाती है। और इस थाइमस ग्लैंड में हमारे शरीर के जो डब्ल्यूबीसी में जो टी लिम्फोसाइट्स होते हैं वो मैच्योर होते हैं बाय नेचर ऑटोमेटिकली। जैसे ही आप 30 की या 27 साल की उम्र को पार करते हो, ये थाइमस ग्लैंड अपना साइज कम करने लगती है, यानी कि ये रिड्यूस होनी ऑटोमेटिकली शरीर में शुरू हो जाती है, जिससे क्या होता है, आप जल्दी जल्दी बीमार पड़ना शुरू हो जाते हो। मतलब बीमार पड़ना इन द सेंस कि अगर जुकाम बुखार अब आपको हुआ है तो आपको दवाइयों की जरूरत होगी। ठीक है, जैसे कि बूढ़े लोग जो होते हैं वो आपने देखा होगा दवाइयां खाते हैं, है ना, बीमार होने पर बिना दवाइयों के वो ठीक नहीं होते हैं, है ना, बिना दवाइयों के वो आपके ठीक नहीं होते हैं। क्लियर जी? ओके, तो ये पूरा खेला था आपका किसका बच्चा, hormones का। अब हमारे ma'am exam point of view से कुछ आपके hormones होते हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं एक बार, है ना, उनको भी हम लोग एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो ये पूरा आपका चार्ट है जो आपके शरीर में hormone बनते हैं और उनके फंक्शन क्या है। जैसे कि पीनियल ग्लैंड एक hormone सीक्रेट करती है जिसका नाम क्या है बच्चा आपका, जिसका नाम क्या है मेलाटोनिन hormone, जिसका नाम क्या है मेलाटोनिन hormone. ये कंट्रोल करता है स्लीप और आपका मतलब आपको रात को सुलाने का काम और आपको सुबह उठाने का काम किस hormone का है, मेलाटोनिन का, जो आपका दिमाग में पीनियल ग्लैंड है वो इसको सीक्रेट करती है। साथ ही साथ ये एक एक पिगमेंट बनाने में मदद करती है जिसका नाम क्या है, मेलानिन। अगर किसी का रंग गोरा है दैट्स मीन कि आपका मेलानिन पिगमेंट कम बनेगा। अगर किसी के अंदर ये मेलानिन पिगमेंट ज्यादा बनता है तो उसका रंग काला होगा। तो यानी गोरा और काला होना एक्चुअली इंसान के अपने हाथ में नहीं होता, मेलानिन का hormone का खेल है कुल मिला के ये भी। ठीक है जी, धूप में ये hormone आपका ज्यादा बनता है। वही हम बात करते हैं किसकी, थायराइड, तो एक hormone बनाती है थायरोक्सिन, और ये क्या करती है, ये हमारे शरीर के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। एड्रीनल बनाती है आपका एड्रीनेलाइन, ये एक hormone बनाती है एड्रेनिल एड्रीनेलाइन, जिसको हम इमरजेंसी hormone के नाम से भी जानते हैं। यानी कि आपको जब भी कभी डर लगता है, आपकी किसी से लड़ाई होती है, उस समय पर आपके शरीर का कौन सा hormone आपकी मदद करता है, आपका एड्रीनेलाइन। कौन सा एड्रीनेलाइन मदद करता है? थाइमस बता चुकी हूं आपको, थाइमोसिन बनाती है जो टी सेल्स को टी सेल्स को डेवलपमेंट में मदद करती है, मतलब बीमारियों से लड़ने में मदद करती है। ओवरीज, ओवरीज भी बेटा ये क्या है आपका एक hormone बनाती है एस्ट्रोजन, जो कि फीमेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट को डेवलप करने में मदद करता है।
और बेटा लड़कों में क्या टेस्टिस जो एक hormone बनाती है टेस्टोस्टेरोन, जो कि मेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट को क्या करता है, डेवलप करने में मदद करता है। ठीक है जी, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोगों ने लाइक कम किया है अभी, और आप कल की वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, और आप लोग लाइक जरूर किया करो वीडियो को। भाई देखो लाइक तो मतलब बनता है, आप लोग सोच रहे होंगे कि इतनी मेहनत लगती है भाई, अलग से मेहनत करनी पड़ती है इन सब चीज़ों के लिए, छोटी वीडियो होती है ये आपकी, लेकिन आप इनको थोड़ा ज़्यादा शेयर किया करो, अपने घर में सबके साथ में शेयर किया करो भाई, ये वीडियोस तो सबको, ये मतलब ऐसी नॉलेज हो सबको पता होनी चाहिए। ठीक है, कल की वीडियो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।